नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजिस और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पीसे अकडवी दोस्तों हम लोग की जो सीरीज चल लए हिंदी में आरो यारो की लिए विल्योम सब्द की तो विल्योम सब्द का उसी का ये अगला भाग है और देखते हैं इसमें कुछ गुशन्स हैं तो उनको पढ़ते हैं तैयारी करते हैं अच्छे से और दोस्तों एक बाद और कहना चाहूंगा अगर जिन लोग ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं खिया तो उनसे रिक्वेस्ट है मेरी वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही उसके बाद जो बैल आइकन आएगा उस पर जरूर आप टच टैब प्रेस क्लिक करें तो उससे होगा यह इन फीचर जैसे ही हम कोई नय वीडियो अप्लोड करेंगे तुरंद आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और चाहे तो आप सबसे पहले देख सकते हैं या फिर अपने टाइम के कोडिंग तो ठीक है दोस्तों देर न करते हैं जरू करते हैं तो आज के भाग का पहला कोईशन इन में से असलील सब्द का विलोम है तो क्या है तो यह जानने के लिए हम पहले आप्शन देखते हैं आप्शन ए है शलील आप्शन बी दुशलील आप्शन सी विशलील और आप्शन डी कुशलील और दोस्तों ये प्रशन होगा यूपी पीस्सी आराई 2014 में पूछा जा चुका है तो इसका आंसर क्या होगा इसका आंसर क्या हो सकता है दोस्तों इसका आंसर है option A, शलील, option A, शलील है चलिए यह हो गया, आते हैं अगले प्रशन पर अब मूख का विलोम क्या है, तो मूख का विलोम क्या होगा दोस्तों देखते हैं पहले option, अल्प भासी, option A है, option B वाचाल, option C म्रद भासी, option D कट भासी, अब यह देखे, यह कई एक्जाम में पूछा जा चुका है तो ऐसे प्रशनों को जरूर आप ध्यान दिए, यह UPPCS परी 2014 में पूछा जा चुका है, UPPCS में 1999, 2005 में पूछा जा चुका है, UPLOWER में 2003 में पूछा जा चुका है तो यह प्रशन जो है, बहुत-बहुत important है, हो सकता है, फिर अभी पूछ दिया जाएगा, यह मेरे नजर में important बहुत है तो 21 नंबर, यानि मुक का विलोम क्या है, तो इसका अंसर है, option B, मुक का विलोम वाचाल, मुक का विलोम वाचाल होता है मुक का विलोम वाचाल होता है, जबकि अलप भाशी का विलोम बहुभासी होता है, म्रदुभासी का विलोम कटुभासी होता है यहां से और भी आपको clear हो गया, चलते हैं अब अगले परशन पर नूतन का विलोम है, नूतन का विलोम क्या है, option देखते हैं, option A है, प्राचीन, option B, पुरातन, option C, आरवाचीन, option D, वर्तमान यह प्रशन UPPCS मेंस 2015 में पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर क्या होगा, यानि नूतन का विलोम क्या होगा नूतन का विलोम पुरातन होगा, जो कि option B में दिया गया है, नूतन का विलोम पुरातन होता है, प्राचीन एवं अरवाचीन परस्पर विलोम है, यह clear हो गया, उम्मीद करता हूँ आप लोगो, चलिए, देखते हैं, अगले प्रशन को अगले प्रशने को तरून का विलूम है क्या है तरून का विलूम जानने से पहले जो है option देखते है option A है बालक option B यूवा option C वरद्ध और option D अबला ये भी UP pieces में 2015 में पूछा जा चुका है तो तरून का विलूम क्या होगा तरून का विलूम option C वरद्ध होगा तरून का विलूम वरद्ध होता है जो की option C में दिया हुआ है ये हो गया आते हैं अगले प्रशने पर अगला है हश्व का विलूम है तो हश्व का विलूम क्या है इसका अंसर क्या होगा option A देखते हैं option A है option B यह भी प्रशन यूपी पीसेद में 2015 में पूछा जा चुका है तो इसका आंसर क्या होगा इसका आंसर है option A यानि की दीर्ग option A दीर्ग रश्व का विलोम दीर्ग होता है हास रूदन का विलोम तथा विशाद हर्ज का विलोम है अहित हित का विलोम होता है तो बाकी तीन option भी आपको यहाँ से clear होगा इसके दावा इस question के अलावा जो इसमें option में तीन option दिए वो भी clear हो गए वो भाई किसके हैं तो ठीक है दोस्तों यह हो गया अब आते हैं अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण कहां गया अगला है संपन्न का विलोम है तो संपन्न का विलोम क्या होगा option देखते है option A है निर्धन विकल्प B है विपन और C है विपद option D अस्थिर यह प्रश्ण भी UPPCS Mains में 2015 पूशा जा चुका है तो इसका सही आंसर क्या होगा option B विपन यानि संपन्न का विलोम विपन होता है ठीक है दोस्तों संपन्न का विलोम विपन होता है निर्धन धनी का विलोम तथा विपद संपन का विलोम है अस्थिर इस्थिर का विलोम होता है यह भी आपको clear हो गया चलिए यह प्रश्ण हो गया देखते हैं अगला प्रश्ण अगला है उपेक्षा का विलोम है उपेक्षा का विलोम क्या है ऑप्शन देखते हैं पहला है यानि ए ऑप्शन अपेक्षा बी अवेक्षा ऑप्शन सी अनुपेक्षा ऑप्शन डी अनुपेक्षा यह प्रश्ण भी UPPCS में 2015 में पूछा जा चुका है तो उपेक्षा का विलोम क्य इसका अंसर है option A, अपेक्षा का विलोम, अपेक्षा होता है जो की option A में दिया हुआ है, अपेक्षा होता है अवेक्षा तथा अनवेक्षा परस्पर विलोम है, यानि अवेक्षा ये दिया हुआ option B और option D जो दिया हुआ अनवेक्षा परस्पर विलोम है, ठीक है, ये हो गय किलियर अगला है आवरत का विलोम है आवरत का विलोम भई क्या होगा option देखते हैं ए है अनादरत बी आवरण सी अनावरत और option डी अनासक्त ये भी प्रशन है UPPCS Mains 2014 में पूछा गया है तो इसका answer क्या होगा 27 नंबर प्रशन है इसका अंसर है option C, आवरत का विलूम अनावरत है, जो की option C में दिया गया है, इसलिए answer हमारा option C होगा, आवरत का विलूम क्या होता है, आवरत का विलूम अनावरत होता है, आदरत का विलूम अनादरत तथा आसक्त का विलूम अनासक्त है, उमीद करता हूँ यह बही clear हो गया विलोम है, अब उपचय का विलोम क्या है, option देखते हैं, option है, a, अपचय, option b, अवनत, option c, रोपन, option d, अनुरुवर, ठीक दोस्तों, option d, अनुरुवर हो गया, ये प्रशन भी यूपी पीसे मेंस में 2014 में पूछा जा चुका है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंस जो की option a, यानि विकल्प a में दिया गया है, इसलिए आंसर हमारा विकल्प a होगा, तो उपचय का विलोम, अपचय होता है, अवनत, उननत का, तथा रोपन, आरोपन का विलोम है, अनुरुवर, उर्वर का विलोम है, ये भी आपको यहां से clear हो गया, अगला देखते हैं, जागरत का विलोम है, जागरत का विलोम, option है, a, निद्रा, option b, सुस्त, option c, सुप्त, option d, सुसुप्ती, ठीक है, ये प्रशन भी यूपे पीसेस में 2014 में आ चुका है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर है, option c, option c, जागरत का विलोम, सुप्त होता है, जो की option c में दिया हुआ है, इसलिए option c हमारा सही होगा, इस प्रशन का अंसर, option विकल्प सी है, जागरत का विलोम, सुप्त होता है, जागरन का निद्रा, तथा जागरत का विलोम, सुशुप्ती होता है, ये भी clear होगे आपको, दे के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ आप सबी लोगों को वीडियो पसंद आ रहे हो तो बिलकुल आप लाइक करिए और जितना होशा कि आप शेयर करिए और दूसरों तक पहुंचा यह दूसरों की मदद कीजिए और बस इतना ही और हाँ एक बात और मैं कहना चाहूंगा बहुत से लोगों साथ कंटेंट क्लियर नहीं है यह प्रॉलम आ रही है वीडियो क्लियर नहीं आ रहा होगा यह समस्य आ रही है तो आप लोग अगर जिन लोगों को भई उसमें भी यही सेटिंग होती है तो उसमें करना क्या है आप यूट्यूब एब खोलेंगे कोई वीडियो प्ले करते हैं तो ऊपर यानि राइट साइड कॉर्णर पर थ्री डॉट दिये होंगे वह एक मीनू है मीनू बटन है तो उस त्री डॉट पर आप क्लिक करेंगे त तो वहां पर कई डेर सारे ऑप्शन खुलेंगे उसमें एक ऑप्शन आता है क्वालिटी का ठीक है तो क्वालिटी जो है वह आपके नेट की स्पीड के उपर डिपेंड करती है ठीक है जिस तरी के से स्पीड आएगे अगर अच्छी स्पीड आएगे तुसे तरी के से उपर ही रखिएगा अगर ऐसा होता है तो क्योंकि वहां पर बफरिंग भी होती है इसलिए आपको वीडियो जो है बिल्कुल ग्री क्वाल्टी के दिखाते हैं ताकि आपका वीडियो कंटीन्यू प्ले होता रहेगा वरना वो बफरिंग करेगा फ्रसा रुकेगा फिर चल आपको उतनी ही बढ़िया मिलेगी और केवल इसी वीडियो के नहीं आप किसी भी वीडियो में आप देखिएगा किसी भी वीडियो में आप ट्राइ करके देखिएगा आपको क्वाल्टी बिल्कुल बहतरी इन दिखाई देगा वीडियो तो बहुत सो लोगों को यह